आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, the question is find the missing number in the given question. Basically हमें यहाँ पे इस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे फर्स्ट दोनों कॉलम से यहाँ पे एक पैटर्न फाइंड आउट करना है कि पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है, then उस पैटर्न की हेल्प से यहाँ पे इस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ऑप्शन वन है वन नाइन्टी वन, ऑप्शन टू है थ्री ट्वेंटी फोर, ऑप्शन थ्री है थ्री थर्टी, ऑप्शन फोर है थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे देखिए तो ये कॉलम वन है, ये कॉलम टू है और ये कॉलम थ्री है, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे जाके 260 आ रहा है, तो ये 260 मिला कैसे? तो हम क्या करेंगे यहाँ पे नाइन इंटू सिक्स इंटू फाइव करेंगे, तो यहाँ पे कितना आ रहा है, इनको जब हमने मल्टीप्लाई किया 270 आ रहा है, लेकिन यहाँ पे तो 260 है। उसके बाद हमने देखा इस 5 पे, तो इस 5 का हमने डबल किया, जो यहाँ पे नंबर है इसका हमने डबल किया, तो 5 इंटू टू किया, कितना आ गया, 10 आ गया। अब ये यहाँ पे जो प्रोडक्ट आया है और यहाँ पे जब हमने इसका 2 टाइम किया, इसको हमने सब्ट्रैक्ट किया, तो हमें क्या मिल रहा है, 260 मिल रहा है। तो यहाँ पे पैटर्न ये वाला फॉलो हो रहा है। अब देखते हैं क्या ये सेकंड कॉलम में भी अप्लाई हो रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो eight into seven into four करेंगे, ठीक है। तो जब हम इनका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 224, ठीक है, 224 आया। उसके बाद ये जो 4 है इसका हमने 2 टाइम्स किया, 4 इंटू टू किया तो कितना आ रहा है, 8, सब्ट्रैक्ट किया, सब्ट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पे कितना आ रहा है, 216 आ रहा है, और यहाँ पे भी 216 है, तो मतलब यहाँ पे भी ये पैटर्न अप्लाई हो गया, तो मतलब ये थर्ड कॉलम में भी अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे है सेवन इंटू एट इंटू सिक्स, यहाँ पे हमने जब इसको सॉल्व किया तो ये कितना आ रहा है, 336 आ रहा है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये 6 का 2 टाइम्स करेंगे, सिक्स इंटू टू, तो यहाँ पे कितना हो गया, 12 हो गया। इनका सब्ट्रैक्ट किया हमने फिर, तो यहाँ पे कितना आ रहा है, 324, तो मतलब इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आ जाएगा, 324। और 324 कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन 2 में, तो ऑप्शन 2 324 करेक्ट आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।